अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel cook with Shaheen Sultana. तो गाइस आज की रेसिपी है हमारी कुल्फ़ा गोश्त कैरी का सालन। तो ये बेहद टेस्टी होता है, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए, चाहे तो आप मटन या बीफ ले सकते हैं इसमें। आप ज़रूर और ज़रूर बनाइए। बस आधी कैरी खट्टी जो होती है, आधी कैरी का सालन बनाई हूँ मैं, बेहद लजीज होती है ये डिश। तो जो प्लीज़ देखिए और बनाइए, ट्राई कीजिए। तो चलते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। सबसे पहले ये है कैरी और ये है कुल्फ़े की भाजी। मैंने एक बंच बड़ा ली हूँ, देखिए इसे मैंने अच्छे से कट कर ली हूँ और इसे इसे भी आधी कैरी मैंने कट कर लिया है, बस है। और ये है 300 ग्राम गोश्त। आप कौन सा भी गोश्त ले सकते हैं गोश्त। ये है प्याज, प्याज मैंने 300 ग्राम ली। ये है एक मुट्ठी चने की दाल जो मैंने 10-15 मिनट भिगा कर रखी थी और ये भी मैंने अच्छे से कट कर ली हूँ कैरी कैरी को। तो चलिए अब हम एक कुकर लेते हैं और ये गोश्त हड्डी के साथ ली हूँ मैं, बहुत जायकेदार बनता है। और ये प्याज मैंने अच्छे से कट कर लिया है। ये दो मिक्स करके हम अच्छे से वॉश कर लेंगे इसे। तो इसे अच्छे से वॉश करेंगे तीन से चार पानी में। तो आप भी अच्छे से वॉश कर लीजिए। और अब इसमें देखिए मैंने वॉश कर लिया है, इसमें मैंने डेढ़ टीस्पून अदरक लहसुन डाल रही हूँ। ये है एक टेबलस्पून नमक, टेस्ट टू साल्ट आप जायके के हिसाब से लीजिए। मिर्च थोड़ी सी कम लीजिए, बहुत अच्छा जायकेदार बनता है। चाहे तो आप मिर्ची ज़्यादा भी ले सकती है, वो आपके ऊपर डिपेंड है। मैं एक टेबलस्पून मिर्च ली हूँ और ये हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ली हूँ। रेड चिली पाउडर, हल्दी powder, ginger garlic paste and salt to taste, ये सब हम अच्छे से मिक्स करके इसमें देखिए इस तरह से आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि आपके गोश्त में भी ऑब्ज़र्व हो जाए सारे मसाले और बहुत जायकेदार बन जाए अपनी डिश। तो इस तरह से आपको कर लेना है। अब इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। मैंने चार टेबलस्पून ऑयल इस यूज़ करी हूँ, चाहे तो आप बढ़ के भी ले सकते हैं। देखिए इस तरह से मैंने मेरे मेजूर से तीन कप ली हूँ, देखिए यानी चार टेबलस्पून। इसमें हाफ ग्लास वाटर मैंने ऐड कर रही हूँ। तो देखिए अब हम लिड लगाकर इसे तीन से चार सीटी तक हम इसे अच्छे से गला लेंगे। तीन सीटी में इंशाल्लाह गल जाएगा। अगर नहीं गलने की ज़रूरत में है तो आप चार सीटी भी लगा सकते हैं।
देखिए ये चार सीटी हो चुके हैं। देखिए हमारा मसाला अच्छा सा भुन चुका है, गोश्त भी अच्छे से गल चुका है। इस एक तरफ मैंने दाल को भी उबालने के लिए रख दी हूँ। हमारी दाल भी अच्छे से उबल रही है। अब चलिए हम इसे अच्छे से सौटे कर लेंगे, यानी हम अच्छे से प्याज को, हमारे दो प्याजे को भुनना शुरू करेंगे। देखिए इस तरह से पूरी प्याज हमारी अच्छे से गल चुकी है। अब इसमें हम, हम भाजी और कैरी दोनों का इस्तेमाल करके हम इसमें डाल देंगे। देखिए मैंने अच्छे से वॉश करके रखी हूँ ये सारे सब्जियाँ, भाजी और कैरी। तो कैरी का मौसम है तो ये बनाइए और इतनी जायकेदार होती हैं, इतनी फ्रेशनेस दिखती हैं ये, पकाते पकाते ही आपको भूख लगना शुरू हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से हमें इसमें डालना है। ये जस्ट टेन मिनट्स के अंदर आपकी डिश तैयार हो जाती है। इतनी जायकेदार होती हैं, पूछो मत। गर्मी का मौसम है तो ठंडे का एहसास बहुत अच्छा होता है, तो बेहद अच्छी बनती है ये डिश। देखिए इस तरह से थोड़ा सा पानी ऐड करके हम इसे गला लेंगे। ढक कर रख दीजिए और पाँच तीन से चार मिनट में ये अच्छे से भुने जाएगी। देखिए मैं आपको दिखाने के लिए इसका दूसरे बर्तन में मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ। देखिए इस तरह से। अब इसमें हम दाल ऐड करेंगे जो मैंने अच्छे से उबाल ली थी। दम पे आप डालिए, जब हम सालन पूरा भुने जाएगा तो आप इस तरह से दम पे लगाने के लिए डालिए। बेहद जायकेदार बनती हैं इस तरह की डिश। अगर खट्टी है आपकी कैरी तो आप ज़्यादा मत इस्तेमाल कीजिए, या अगर ज़्यादा इस्तेमाल करने की शौकीन है आप अगर खट्टी चीज़ खाने की तो थोड़ी प्याज एक्स्ट्रा काट लीजिए। अब ये है दो मैंने स्लिट करके रखी हूँ हरी मिर्चें और ये है हरा धनिया यानी कोतमीर, ग्रीन चिली एंड कोरिएंडर, दो भी इसमें मैं मिक्स कर रही हूँ, डाल के ऐड कर दी हूँ। अब इसे हम ढककर धीमी आंच पे दम दे देंगे। दो से तीन मिनट हम इसे अच्छे से दम दे देंगे। ये देखिए अब इसमें हम जायके के हिसाब से नमक ऐड करेंगे, यानी स्वाद अनुसार नमक, टेस्ट टू सॉल्ट। हमारा तेल भी अच्छे से ऊपर आ रहा है। देखिए इस तरह से हमारी डिश कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसे धीमी आंच पे, बिल्कुल धीमी आंच पे हम इसे दो मिनट के लिए पका लेंगे, यानी दम दे लेंगे इसको। तो गाइस आपको मेरा चैनल कैसा लगा आप ज़रूर और ज़रूर मुझे लाइक शेयर कीजिए मेरे चैनल को, लाइक कीजिए और मुझे बोलने में अगर कुछ भी अगर गलती हो रही है तो प्लीज़ गाइस आप लोग मेरे, मुझे कोऑपरेट कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे डिशेस को शेयर कीजिए। सब्सक्राइब जो नहीं किए हैं व्यूवर्स प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए ताकि मेरी डिश आप तक पहले पहुँच जाए। देखिए, इस तरह से हम इसे दम लगाएँगे। मेरे डिश को लाइक कीजिए, पसंद आए तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए। देखिए, हमारी डिश शानदार बनकर तैयार हो गई। इसकी तेल की तरी भी देखिए आप, इतनी अच्छी से आ गई है, ये बहुत अच्छी लगती है। समर में बहुत अच्छी डिश है ये। तो कैसी लगी गाइस ज़रूर मुझे गुड कमेंट्स कीजिए। चलती हूँ, दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।